सीजनेबल फूलों वाले जो पौधे होते हैं, उनमें से कुछ परमानेंट flowering plant होते हैं, जो सीज़न में ही हमें नर्सरी में मिलते हैं। तो सीज़न का फ़ायदा उठाते हुए हमें उन पौधों को अपने घर में ज़रूर ऐड कर लेना चाहिए। तो hello friends, once again welcome back to my channel. आज इस वीडियो में आपके साथ उन्हीं फूलों के पौधों के नाम शेयर करूँगी जो इस टाइम मानसून में हमें मिलते हैं और पूरे साल भर हमें फूल देते हैं, जो परमानेंट और हार्डी भी होते हैं और बहुत कम देखभाल में हमारे गार्डन में रहते भी है। इस टाइम अगर आप नर्सरी जा रहे हैं तो ऐसे बड़े बड़े साइज़ के फूल दिखने को मिलेंगे। इस फूलों को हम अलमंडा कहते हैं। अलमंडा काफ़ी सुंदर दिखने वाला एक परमानेंट हार्डी पौधा होता है जो इस टाइम हमें नर्सरी में मिल जाता है, वो भी सही प्राइस के। इतनी खूबसूरत पौधे को ज़रूर ऐड करना चाहिए क्योंकि इनकी फूल मई से लेकर पूरे दिसंबर तक हमारे गार्डन में खिलते ही रहते हैं। फूलों की साइज़ आप देख सकते हैं, काफ़ी बड़े बड़े साइज़ के इनके फूल होते हैं। और कलियों की साइज़ भी आप देखिए कितने बिग साइज़ की इनके कलियाँ होती है। और ये जो फूल है कम से कम तीन से चार दिन तक ऐसे ही प्लांट में एकदम फ्रेश खिले रहते हैं। अगर आप खुली छत के नीचे दिन भर की धूप में रख रहे हैं तो भी। ये सन लविंग प्लांट हैं, इनको थोड़ी सी रोशनी बहुत ज़्यादा पसंद है। तो आप इस पौधे को ऐसी जगह ज़रूर रखें घर में जहाँ तीन से चार घंटे की कंटिन्यू धूप आती है। कुछ पौधों के फूल इतनी खूबसूरत होते हैं कि बस उनको निहारने का मन होता है, जैसे हमारा कनेर है। कनेर में अनगिनत कलर के साथ साथ इनके डबल पैटर्न, सिंगल पैटर्न और ट्रिपल पैटर्न के भी फूल खिलते हैं, जैसे सामने आप देख रहे हैं। ये जो मेरा पौधा है ये कटिंग से ही लगा हुआ मेरा पौधा है, मैंने ख़रीदा नहीं है। अगर आप नर्सरी जा रहे हैं तो इनकी ड्रॉप वैरायटी भी मिलेगी और अनगिनत कलर इनके इस टाइम आपको दिखने को मिलेगा। ये एक परमानेंट और हार्डी प्लांट है जो इस टाइम मानसून में हमें नर्सरी में दिखने को मिलता है ढेरों सारे कलरों के साथ। तो मौसम का फ़ायदा उठाते हुए हमें पौधे उसी टाइम ऐड करना चाहिए जब उनकी बहुत सारे कलर और वैरायटी मिल जाते हैं। इनकी ड्रॉप वैरायटी भी मिलती है जिनकी हाइट ज़्यादा नहीं होती है, जो छोटे छोटे गमलों में भी लग जाते हैं। वैसे मैंने इस पौधे को आठ इंच के सीमेंट के गमले में लगाया है। तो नर्सरी अगर जा रहे तो इस पौधे को ज़रूर ऐड करें। अगला पौधा हमारा एक ऐसा पौधा है जो अकेले हमारे गार्डन में आता है और दो से तीन हफ्ते में ढेरों पौधे तैयार कर देता है, वो हमारा मोसरोज फटुलका या पोचुलका है। इस टाइम मानसून में सबसे अधिक फूल देने वाला ये पौधा है। बिना पानी, बिना खाद और बिना देखभाल के हमारे गार्डन में रोज़ खिलता है।
इस टाइम नर्सरी में इनकी ढेरों सारे कलर मिल जाएँगे, डबल पेटल के, सिंगल पेटल के, डबल कलर, सिंगल कलर के भी इनकी फ्लावर होते हैं। और इतना भर के ये फूल देता है, जैसे ही सुबह के नौ बजता है ये फूलों से पूरा लदा रहता है। कटिंग से ये बहुत जल्दी ग्रो हो जाता है और सस्ती प्राइस का मिलने वाला ये पौधा भी है। बहुत ही कम प्राइस में ये पौधा हमें मिल जाता है। जैसे कि मैंने पहले ही कहा है कि एक पौधा लाने के बाद हम उसी पौधे की कटिंग से ढेरों पौधे बना सकते हैं। एक्सोरा हमारा एक परमानेंट और हार्डी और शेड लविंग प्लांट है, जो इस टाइम मानसून में ही हमें नर्सरी में दिखने को मिलता है। साथ ही मानसून का फ़ायदा हम इसलिए उठा सकते हैं क्योंकि इनके ढेरों सारे कलर भी हमें मिल जाते हैं, साथ ही ये सस्ते प्राइस में भी मिलते हैं। तो अगर मानसून चला गया और आप नर्सरी जाएंगे उसके बाद ये पौधे नहीं दिखने को मिलेगा। तो इसलिए अगर आप जा रहे हैं तो गुच्छों में अगर फ्लावरिंग लेना चाहते हैं तो इस पौधे को ज़रूर ऐड करें। काफ़ी सुंदर सुंदर इनके कलर होते हैं। इस पौधे में बहुत सारे प्लस पॉइंट हैं, जैसे इसको ज़्यादा धूप की ज़रूरत नहीं होती है, कम पानी में खुश रहता है। फूल लेने से पहले इसमें थोड़ी सी फर्टिलाइज़र डालनी होती है, साथ ही ये छोटी छोटी से गमले में भी लग जाता है। और इस टाइम इनकी जो स्टार्टिंग प्राइस होती है ऐसे सिक्सटी से वन हंड्रेड टू हंड्रेड रुपीज़ के बीच में मिल जाता है। वो पौधे की हाइट के ऊपर डिपेंड करता है और अगर फूल खिल रहे तो थोड़े से महंगी प्राइस में मिलता है ये पौधा। कटिंग से भी ये पौधा बहुत जल्दी लग जाता है। इस टाइम अगर आप नर्सरी जा रहे हैं तो गंधराज के फूलों को आपको दिखने को ज़रूर मिलेगा और इसकी खुशबू से ही आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पर गार्डेनिया, गंधराज या सुगंधराज का कोई पौधा है। फूलों की साइज़ इसकी देखिए कितनी बड़े बड़े साइज़ के इनके फूल खिल रहे हैं इस टाइम। और पौधा मेरा कितना हेल्दी पौधा है। ये जो फूल है इनके खिले हुए कम से कम तीन से चार दिन हो गया। मैं शेड में मैंने इसे रखा है और बारिश की पानी से बचा के रखा है, जिससे इनके फूल और कुछ दिन तक ऐसे ही फ्रेश लगे रहें। अगर नर्सरी आप जा रहे हैं तो गंधराज को ज़रूर ऐड करें। इस टाइम गंधराज हमें मिल जाते हैं सही प्राइस में। इनके कलर ऐसे वाइट कलर ही होते हैं, खुशबू बहुत तेज़ होती है। कुछ पौधे परमानेंट और हार्डी होने के साथ साथ हमसे केयर बिल्कुल भी नहीं लेता है, जैसे ये हमारा चंपा है। चंपा के काफ़ी सुंदर सुंदर कलर होते हैं। चंपा के जो फूल होते हैं काफ़ी दिनों तक पौधे में ऐसे ही फ्रेश लगे रहते हैं, चाहे धूप हो, चाहे बारिश हो, चाहे ठंड हो। परमानेंट flowering plant है तो इस टाइम इस पौधे को ज़रूर ऐड करें।
कुछ फूल इतने खूबसूरत होते हैं, उनसे भी ज़्यादा खूबसूरत उनकी पत्तियाँ होती है, जैसे हमारा ये पौधा है। देखिए, एक छोटा सा मैं पौधा लेके आई थी लास्ट ईयर और इस बार ये दो से तीन में मल्टीप्लाई हो गया है और फूल ये कंटिन्यू दे रहा है। इनकी पत्तियाँ काफ़ी चौड़ी चौड़ी सी होती है, दिखने में काफ़ी प्यारा लगता है। मतलब अगर आपके पास थोड़ा सा ज़्यादा जगह है तो इस पौधे को लगा सकते हैं, क्योंकि ये थोड़ी सी लंबाई में भी बढ़ता है और बड़े गमले की भी ज़रूरत होती है। लेकिन इस पौधे में देखभाल की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है, ना खाद देने की टेंशन है, ना ज़्यादा पानी देने की टेंशन है। नर्सरी में इनके ढेरों सारे कलर मिल जाते हैं और इसी टाइम मिलते हैं तो कोशिश ज़रूर करें कि इस पौधे को भी इस टाइम आप अपने गार्डन में ऐड करें। जीनिया भी एक हमारा परमानेंट flowering plant है, इसमें दो वैरायटी आती है, एक देसी और एक हाइब्रिड। हाइब्रिड जो वैरायटी होती है वो पूरे साल भर हमें फूल देती है, इस टाइम तो भर भर के देती है ये। और विंटर में इनको थोड़ा सा सेफ़ रखना होता है, ओस से बचाना होता है, तो इनके फूलों की साइज़ थोड़ी सी छोटी हो जाती है। इस टाइम साइज़ आप देख सकते हैं कितनी बड़े बड़े साइज़ के इनके फूल खिल रहे हैं। छोटे से गमले में ये लग जाता है, मेरे पास बड़े गमले खाली थे तो मैंने बड़े गमले में इनको लगाया है। कलर तो इनके अनगिनत होते हैं, नर्सरी में आप जाएँगे तो इनके इतने सारे कलर आपको दिखने को मिलेगा, सारे कलर खरीद लेंगे आप। क्रोसंडा हमारा बहुत ही प्यारा एक Flowering Plants है जिसका कलर मुझे बहुत पसंद है। डार्क ऑरेंज कलर, आजकल तो इनके बहुत सारे कलर हमें नर्सरी में मिल जाता है। ज़्यादा महँगी प्राइस का ये पौधा नहीं है, परमानेंट और बहुत ही टिकाऊ पौधा है जिसे ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं होती है। बस इस पौधे में एक बात का ध्यान रखना होता है, जब इनकी फ्लावर से खिल जाए तो ये जो सीड तैयार होते हैं उनको रिमूव करना सबसे अच्छा रहता है। अगर आप सीड से प्लांट को तैयार करना चाहते हैं तो इनको रिमूव ना करें। वैसे रिमूव करते हैं तो नई कलियाँ तैयार होती है और पौधे की और भी नई अच्छी ग्रोथ दिखने को मिलती है। तो इस मौसम का फ़ायदा उठा के आप नर्सरी से इस पौधे को ज़रूर लाएँ, नहीं तो ये पौधे भी हमें कुछ दिनों के बाद फिर नहीं दिखने को मिलता है। कुछ पौधे हमारे गार्डन में अकेले तो आते हैं, लेकिन ढेरों पौधे अपनी सीजन में ही तैयार करते हैं, जैसे बल्ब से ग्रो होने वाले कोई सा भी पौधा, उनमें से सबसे तेज़ी से ग्रो होने वाले बल्ब से पौधा हमारा रेन लिली है। रेन लिली के काफ़ी सुंदर सुंदर कलर होते हैं, इतने प्यारे प्यारे इनके फूल होते हैं कि जब हमारे गार्डन में ये खिलते हैं ना तो हमारे गार्डन को पूरा फूलों से भर देता है। और सबसे अच्छी बात है, सस्ते प्राइस में मिलने वाला भी ये पौधा होता है। इनके एक बल्ब हमें 10 से 20 रुपए में मिल जाता है। तो बहुत सारे कलरों को ऐड कीजिए, दो से तीन बल्ब लाइए, ड्राई सॉइल में उसे लगाकर इस टाइम आप बहुत जल्दी मल्टीप्लाई कर सकते हैं। इनके फूल भी कम से कम दो से तीन दिन तक ऐसे ही फ्रेश खिले रहते हैं।
अगर आपको अपने गार्डन में तीन सौ पैंसठ दिन फूल देखना है तो गुड़हल को ज़रूर ऐड करें, इस टाइम का फ़ायदा ज़रूर उठाएँ, नर्सरी ज़रूर जाए क्योंकि इनकी ढेरों सारे कलर आपको मिल जाएँगे। वैरायटी इनकी दो ही होती है, एक देसी और एक हाइब्रिड। दोनों में डबल पैटर्न, सिंगल पैटर्न के भी फ्लावर होते हैं। काफ़ी सुंदर सुंदर इनके कलर होते हैं। सबसे अच्छी बात है कि इनके फूलों की जो डिज़ाइन होती है वो सारी डिफरेंट होते हैं, उसकी वजह से गुड़हल को बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। छोटे से गमले में लग जाता है और भर भर के इस टाइम ये हमें फूल भी देता है। ज़्यादा इनकी प्राइस नहीं होती है, स्टार्टिंग इनकी फिफ्टी से हंड्रेड टू हंड्रेड रुपीज़ के बीच में मिल जाता है। कोई कोई जो हाइब्रिड फूल होते हैं उनकी साइज़ तो फूलों की साइज़ काफ़ी बड़ी होती है। जेट्रोफा भी एक हार्डी और परमानेंट और तीन सौ पैंसठ दिन फूल देने वाला पौधा होता है। काफ़ी सुंदर सुंदर इनके कलर होते हैं। इसकी प्रूनिंग करके रखे तो छोटा पौधा रहता है, अदरवाइज़ ये काफ़ी बिग ट्री बन जाता है। स्टेम नर्सरी से आप इस पौधे को ला सकते हैं, काफ़ी सुंदर टिकाऊ पौधा है ये। तो ये थे कुछ फूलों वाले पौधे जिनको आप स्टेम नर्सरी से ला के परचेज़ कर सकते हैं। तो वीडियो कैसे लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। चैनल में पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा।